Hello what's up guys, my name is Binod Bahadur Thapa and welcome to JavaScript in 100 days. जी हाँ गाइस, तो आज है हमारा 27th day and believe me आज का वीडियो बहुत ही ज़्यादा सिंपल है, लेकिन वहीं बहुत ही ज़्यादा यूजफुल भी है अगर आपको आता हो तो। तो सबसे पहले बताना चाहूँगा गाइस, अभी तक अगर आपने मेरे वर्ल्ड बेस्ट JavaScript कोर्स को चेकआउट नहीं किया तो प्लीज़ चेकआउट कीजिएगा। Part one, part two and then e commerce website बारह बारह घंटे का है, तो इन डेप्थ इससे बेटर वीडियो पूरे यूट्यूब क्या पूरे जहान में आपको नहीं मिलने वाला। लिख के मैं देता हूँ, एक बार आप जरूर चेकआउट कीजिएगा, ठीक है। तो देख लीजिएगा गाइस, आज का हमारा जो प्रॉब्लम है वो सिंपल है, अगर आपको आता होगा तो फिर से मैं एक लाइन ऐड कर रहा हूँ, देख लीजिए। What we need to do, we need to write a function called the, uh, repeat string that takes two argument, जो कि दो आर्गुमेंट ले रहा है। वन इज, यहाँ पे आप देख सकते हो, one is your string, a string that needs to be repeated, and then one number and integer representing the number of times the string should be repeated. The function should repeat the input string str the specified number of times num and returns the resulting string. Simple, यहाँ पे एक फंक्शन है जो कि दो आर्गुमेंट पास कर रहा है, ठीक है। That is your A B C, one is your string and then second is the number of times हमें इस पर्टिकुलर स्ट्रिंग को रिपीट करवाना है। तो अब हमें ये प्रॉब्लम ही इस तरीके से लिखना है। I mean, तो गाइस अब हमें इस प्रॉब्लम को सॉल्व करना है। तो गाइस अब हमें एक ऐसा प्रोग्राम लिखना है जिसमें आई मीन जब भी कोई इस पर्टिकुलर फंक्शन को रन करे तो ये जो ए बी सी वो फाइव टाइम आप देख सकते हो यहाँ पे, अगर मैं आपको दिखाऊं तो यहाँ पे ये जो आपको ए बी सी दिख रहा है, A B C then A B C then A B C A B C and then A B C करके ये मुझे पांच बार आ रहा है। तो ये नंबर ऑफ टाइम्स, ये जो भी नंबर है जितना भी चेंज होगा उसके बेस पे ये कम ज़्यादा होते रहना चाहिए। तो गाइस बिना किसी देरी का अब हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले अभी के अभी आप कीजिए वीडियो को pause and try it yourself कि आप इसको कैसे टैकल कर सकते हो, ठीक है। कोशिश कीजिए, डिफरेंट डिफरेंट तरीके हैं इसको करने के, let me know in the comment section. Alright guys, तो आई होप आपने ट्राई किया होगा, देख लीजिए। सो हम क्या करेंगे, simple let's go with const, we have a repeat string, then we will go with two parameters, ठीक है। तो जिसमें से we have one is string, another one is your number. चलो ठीक है, तो आप बिलीव नहीं करोगे ये कितना ज़्यादा सिंपल है। रिटर्न, देखो सबसे पहले तो मुझे क्या करना होगा कि गाइस इसको रिपीट करना है। अब आपके माइंड में ये चीज़ आ सकता है कि मैं रिपीट कैसे करूं, लाइक रिमूव तो मुझे पता है, रिप्लेस मुझे पता है, स्प्लाइस, स्लाइस, बहुत सारी चीज़ें जो हम ट्राई कर सकते हैं, सोच सकते हैं। लेकिन अगर आपने कभी भी रिपीट वाला ये जो काम कभी भी पहले किया होगा तो आप कभी लाइफ में नहीं भूलोगे। And that is in JavaScript we have one method called repeat. समझ रहे हो, एक मेथड ही है हमारे पास रिपीट, जिसमें ये जो भी स्ट्रिंग आप पास करते हो डॉट रिपीट अगर आप लिखते हो, देन यहाँ पे बस अब आपको नंबर ऑफ टाइम्स उस पर्टिकुलर स्ट्रिंग को आपको रिपीट कराना है, वो पास करना होगा। In in our case it's a num only.
दिस इज इट, खत्म। कंट्रोल एस सेव करता हूँ मैं। अब अगर मैं यहाँ पे चलूँ एंड देन इसको मैं रन कर दूँ तो, इसको मैं हटाता हूँ एंड देन इसको मैं अगर रन करता हूँ सो देखो मुझे फाइव टाइम्स रिपीट हो गया। बट व्हाट हैपेंड, अगर ये जीरो रहा या uh, एकदम एम्प्टी रही है ना, तो इस केस में क्या हो सकता है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। कंट्रोल एस सेव करता हूँ एंड देन मैं रन करता हूँ, तब आप देखो मुझे कुछ भी नहीं आ रहा है यहाँ पे, मुझे यहाँ पे कुछ भी नहीं आ रहा। तो हम एक काम कर सकते हैं ना, क्यों ना, एक सेकेंड, आ, इसको तो चलो रखता हूँ, एक काम करता हूँ इसको भी मैं हटा देता हूँ, ये भी एक कंडीशन दिखाता हूँ ना, कुछ भी हो सकता है। अगर जीरो रहेगा तो control S save and then मैं यहाँ पे चल रहा हूँ, तब देखिए गाइस इवन जीरो रखने पे भी मुझे कुछ नहीं आ रहा है। एटलीस्ट जीरो मीन्स तो कुछ तो आना चाहिए था मुझे यहाँ पे, एटलीस्ट ए बी सी ही सही मुझे आ जाता। तो हम यहाँ पे कंडीशन चेक करेंगे, डैट इज कि हमारा ये जो नंबर है if it is greater than zero, कि it must be greater than zero then and then only आप ये पर्टिकुलर फंक्शन को कॉल करना, एल्स मैं यहाँ पे चलता हूँ, यहाँ पे आप वो जो एस टी आर है वो पास कर देना। मतलब अगर जीरो रहा या उससे कम रहा या नेगेटिव में रहा तो वो जो स्ट्रिंग है वो एज इट इज़ मिल जाएगा, लेकिन जीरो के ऊपर इट मीन्स अगर वन टू थ्री कुछ भी रहा तो हम उसको रिपीट करा रहे हैं, सिंपल। अब मैं यहाँ पे चलता हूँ, इसको रन करता हूँ, so three two one and boom guys, ये देखो ए बी सी आई। क्यों? क्योंकि हमने वहाँ पे जीरो लिखा हुआ था, भले ही जीरो लिखा हो, मतलब एक बार भी रिपीट मत करो, जो है एज इट इज़ आप उसको रिटर्न कर दीजिए। अब मैं अगर यहाँ पे लिख देता हूँ थ्री, कंट्रोल एस सेव करता हूँ एंड देन रन करता हूँ, तो बराबर A B C A B C A B C मुझे आ गया है। सो या गाइस दिस इज इट, आज इस वीडियो के लिए इतना ही। आई नो ये बहुत ही ज़्यादा शॉर्ट एंड सिंपल था, लेकिन आपको पता तो चला ना कि नेक्स्ट टाइम अगर रिपीट वाला कुछ भी आता तो हमारे पास ऑलरेडी रिपीट करके एक मेथड है। एंड हमने एक और कंडीशनल ऑपरेटर यहाँ पे देखा, टर्नरी ऑपरेटर का भी हमने देखा, ओके हम टर्नरी ऑपरेटर को भी इस तरीके से यूज कर सकते हैं in JavaScript. So yeah guys this is it, आज इस वीडियो के लिए इतना ही। होप आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा गाइस। आप नीचे कमेंट करके बताइएगा आपको कैसा लगा। आपके मन में कोई भी क्वेश्चन तो let me know in the comment section. And बहुत जल्द इसको मैं गिटहब में सबके सब पोस्ट करने वाला हूँ, तो वहाँ पे भी आप अपना ओपन कंट्रीब्यूशन कर सकते हो, मिलके करेंगे सब, है ना। एंड uh, कल के दिन भी गाइस अगेन मैं हमारा जो टर्नरी ऑपरेटर है उसके ऊपर ही क्वेश्चन रहने वाला है। तो या गाइस आज इस वीडियो के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों के साथ भर भर के share. And next target is one million subscriber, so अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज कर दीजिएगा। मिलता हूँ मैं अब आपको कल की वीडियो में। Till then guys thank you so much, take care.